Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग POLITICAL SCIENCE के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे हैं। इसका छब्बीसवां पार्ट है। इसके पहले का भी वीडियो आप लोग प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, जो TGT PGT exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो फ्रेंड, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, किसने कहा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति राष्ट्रों के बीच निरंतर होने वाले शक्ति संघर्ष के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो है राष्ट्रों के बीच निरंतर होने वाले शक्ति संघर्ष के अलावा कुछ भी नहीं है, ये किसने कहा था? तो ये मॉर्गेंथाउ सर ने कहा था। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। दूसरा नंबर प्रश्न है, कौन सा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्रोत है? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्रोत कौन सा है? तो राष्ट्रों का संविधान अंतर्राष्ट्रीय स्रोत राजनीति का स्रोत होता है, नहीं होता है। राष्ट्रों की विधियां भी नहीं होता है, साहित्यिक संस्करण भी नहीं होता है। ठीक है, राजनयिक इतिहास जो होता है वह अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्रोत होता है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के चार स्रोत माने जाते हैं। पहला तो हो गया ये राजनयिक इतिहास, दूसरा होता है अंतर्राष्ट्रीय संगठन। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन दूसरा होता है, और एक होता है समसामयिक अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं। ठीक है, समसामयिक अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं। ठीक है, और चौथा होता है अंतर्राष्ट्रीय कानून। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय कानून, ये जो चार हैं ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के मुख्य रूप से स्रोत माने जाते हैं। ठीक है, राज राजनयिक इतिहास, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, समसामयिक अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं और अंतर्राष्ट्रीय कानून। ठीक है, ये चार मुख्य रूप से होते हैं। तीसरा नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हित, राष्ट्रीय हित अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का क्या है? राष्ट्रीय हित जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का क्या है? तो वो एक लक्ष्य है। ठीक है, राष्ट्रीय हित अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एक लक्ष्य है। ठीक है, कोई भी देश अपने राष्ट्रीय हित को पूर्ति करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के माध्यम से अपने देश का विकास, अर्थव्यवस्था सभी सुधारने की प्रयास करता है, ये एक लक्ष्य रखता है। ठीक है, न ये साधन है न प्राकृतिक का कोई ऐसा लक्ष्य है। ठीक है, तो सिर्फ क्या है, ये एक लक्ष्य है। चौथा क्वेश्चन है, पर्यावरण पर निम्नलिखित संधियों को सही आरोही क्रम में कालानुक्रमिक अनुक्रम में व्यवस्थित करना है। ठीक है, सबसे पहले क्या हुआ, आरोही मतलब सबसे पहले कौन सा हुआ, उसके बाद उसके बाद। ठीक है, ये पर्यावरण संधियाँ हुई थी, अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ हैं, तो इसको बताना है। ठीक है, तो जो समुद्री कानून बना था वो कब बना था? 1982 में। ठीक है, 1982 में। और क्योटो प्रोटोकॉल उपसंधि जो बनी थी कब हुआ था? तो 1997 में। ठीक है, और अंटार्कटिक संधि कब बनी थी?
तो ये 1959 में, ठीक है। और ये जैव सुरक्षा पर कार्टोजीना प्रोटोकॉल कब हुआ था? तो ये 2000 में हुआ था, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा हुआ था? तीसरा हुआ था 1959 में। तो इसमें देख लीजिए पहले में ही तीसरा दिख रहा है, ठीक है। तीस उन्नीस सौ उनसठ के बाद उन्नीस सौ बयासी आएगा आपका, देख लीजिए पहला यहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद आया था क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में, तो दूसरा है। और सबसे लास्ट में जो हुआ था 2000 में हुआ था जैव सुरक्षा पर कार्टोजीना प्रोटोकॉल, वो चौथा में आ जाएगा, ठीक है। तो कोट नंबर आपका पहला ही इसमें सही हो जाएगा। ये सन भी याद कर लीजिए, सिंगल में भी, भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि अंटार्कटिक संधि का सन कब है, तो आप लोग बता सकते हैं 1959 है, ठीक है। तो सन भी इसमें इम्पॉर्टेंट हो जाता है, इन चारों को जो है आप लोग याद कर लीजिएगा। अब हम लोग 108 क्वेश्चन इसके पहले पढ़ चुके थे, एक सौ नौ नंबर से शुरू करेंगे, ठीक है। तो इसमें पहला ही प्रश्न है, 109 नंबर है, आलमंड और पावल द्वारा किए गए दबाव समूहों का वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है, तो कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। संवैधानिक दबाव समूह उसको इसमें सम्मिलित नहीं किया गया है, ठीक है। दबाव समूह के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए क्या होता है। जब कोई संगठन अपने सदस्यों के हितों की पूर्ति के लिए राजनीतिक सत्ता को प्रभावित करता है और उनकी पूर्ति के लिए दबाव डालता है, तो उस संगठन को क्या कहते हैं? दबाव समूह कहा जाता है, ठीक है। फ्रेडरिक ने जो है, ठीक है, फ्रेडरिक ने जो है दो, दो प्रकार के दबाव समूह को बताया है, ठीक है। पहला उन्होंने बताया था विशिष्ट, ठीक है, और दूसरा बताया था सामान्य, ठीक है, सामान्य। और आलमंड पावल ने चार प्रकार के बताए थे, ठीक है। पहला था तो संस्थात्मक दबाव समूह, दूसरा, दूसरा था जो है समुदायात्मक दबाव समूह, और तीसरा था असामुदायिक दबाव समूह, और चौथा था संघात्मक, ठीक है, संघात्मक था, ठीक है। तो इन चारों को याद करिएगा। आलमंड, आलमंड पावेल ने चार प्रकार के दबाव समूहों का वर्गीकरण किया था और फ्रेडरिक ने जो है दो प्रकार के, ठीक है, विशिष्ट और सामान्य। और ये जो था ये बी में दिया गया जो संवैधानिक दबाव समूह, तो वो संवैधानिक नहीं था, जो आलमंड पावल का था उसमें संघात्मक भी शामिल था, ठीक है। तो ये इतने पॉइंट को आप लोग इसमें याद रखना है। तो इस प्रश्न के अनुसार आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 110 नंबर क्वेश्चन है, राजनीतिक संस्कृति का क्या अभिप्राय होता है, मतलब क्या तात्पर्य होता है? तो जो राजनीतिक संस्कृति होती है, राजनीति में मूल्य, विश्वास और दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए राजनीति संस्कृति का जो है बढ़ावा किया जाता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा।
111 नंबर क्वेश्चन है, बुद्ध और उनका धम्म शीर्षक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो ये अंबेडकर द्वारा लिखा गया है, आप लोग पढ़े होंगे, इसके पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, तो इम्पॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा जा चुका है। बुद्ध और उनका धम्म शीर्षक ग्रंथ के लेखक जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। 112 नंबर क्वेश्चन है, समाजवादी जोर देते थे किस पे? तो समाजवादी जो थे वो आर्थिक समानता पर जोर देते थे, सभी को समान रूप से आर्थिक रूप से व्यवस्थित करना, इस पे जोर देते थे समाजवादी। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। 113 नंबर है, निम्न में से कौन सा सूचना के अधिकार के विषय में सही है? सूचना के अधिकार के विषय में कौन सा सही है? यह एक मौलिक अधिकार है, तो ये गलत है। यह न तो मौलिक अधिकार है न तो विधिक अधिकार है, तो विधिक अधिकार है, ठीक है, यहाँ पे न नहीं, ठीक है, तो ये भी गलत हो जाएगा। यह मौलिक अधिकार और विधिक अधिकार दोनों है, गलत है। यह केवल विधिक अधिकार है, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। सूचना का अधिकार जो है ये एक, एक विधिक अधिकार है, तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। 114 नंबर क्वेश्चन है, दबाव समूह का व्यवस्थित अध्ययन करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो कौन था? सी ए एफ बेंटले ने, ठीक है, दबाव समूह को व्यवस्थित ढंग से जो है अध्ययन किया और दबाव समूह के लक्षण को सही ठहराया, ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। 115 नंबर है, एमनेस्टी एमनेस्टी इंटरनेशनल एक विश्वव्यापी संगठन है जिसका कार्यक्षेत्र है, तो इसका कार्यक्षेत्र क्या है? मानवाधिकार है, ठीक है, तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। एमनेस्टी का कार्य मानवाधिकार से संबंधित है और इसका स्थापना कब हुआ था? एमनेस्टी का स्थापना अगर पूछेगा तो 1961 में हुआ था, ठीक है, और यह एक गैर सरकारी संगठन है और इसका कार्यालय जो है लंदन में है, ठीक है, लंदन में है, और इसको जो है पीटर बेंसन इसकी स्थापना किए थे, ठीक है, ये भी पूछा गया है, पीटर बेंसन, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा, पीटर बेंसन ने इसका जो है स्थापना किया था। और अभी आप हाल ही में देखे होंगे दिल्ली में जो हुआ था, ये शाहरुख वाला जो गोली चला था, उसमें जो है मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ था, तो उसमें भी जो है एमनेस्टी इंटरनेशनल जांच की जो है आदेश भारत सरकार ने दिया था, ठीक है, तो उसी से संबंधित है, ठीक है, तो इतना याद रखिएगा, इतना। 1961 में स्थापना, लंदन में इसका कार्यालय, पीटर बेंसन ने जो है इसके संस्थापक थे और इसका संबंध जो है मानवाधिकार से है, ठीक है, इतना पॉइंट इसमें याद रखना आपको। 116 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य में एक सदनीय व्यवस्थापिका है? एक सदनीय मतलब विधानसभा बस केवल है, विधान परिषद नहीं है, तो किसमें नहीं है?
तो उड़ीसा में नहीं है, ठीक है। कर्नाटक, महाराष्ट्र और बिहार में तो दो सदनीय है, ठीक है, दो सदनीय है, यानी विधान परिषद और विधानसभा दोनों है, उड़ीसा में नहीं है, ठीक है। तो इस प्रश्न के अनुसार जो है भी सही हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए, मात्र सात राज्य हैं भारत में, ठीक है, सात राज्य जिसमें दो सदनीय है, विधानसभा और विधान परिषद दोनों है। जम्मू कश्मीर है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, बिहार है, कर्नाटक है, उत्तर प्रदेश है। एक ट्रिक के माध्यम से भी आप लोग याद कर सकते हैं। जम्मू ते आम बिकाऊ है, जम्मू से जम्मू कश्मीर, ते से तेलंगाना, आ से आंध्र प्रदेश, मैं से महाराष्ट्र, बी से बिहार, का से कर्नाटक, ऊ से उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो सात राज्य हैं जिसमें दो विधान, दो, दो क्या बोलते हैं, दो विधानसभा, क्या बोलते हैं उसको, दो सदनीय कार्यपालिका है, ठीक है, एक विधानसभा एक विधान परिषद, और बाकी में जो है, बाकी बाईस राज्यों में जो है सिर्फ एक है, इसको याद रखिएगा। एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कभी भारत का मुख्य न्यायाधीश नहीं रहा है? ठीक है, तो एम सी महाजन तो रहे हैं, पी एन भगवती रहे हैं, एस मुखर्जी रहे हैं, डी बी चंद्रचूड़, यहाँ डी बी चंद्रचूड़ नहीं होना चाहिए था, ठीक है, why we Chandra Chandrachud थे, ठीक है, वाई बी, वाई बी चंद्रचूड़ थे, ठीक है। अगर वाई बी होता तब तो ये भी सही हो जाता, ठीक है, क्योंकि वाई बी जो चंद्रचूड़ थे सबसे ज़्यादा दिन तक जो है उन्होंने कार्यकाल किया था, छब्बीस सौ छियानवे दिनों तक वो जो है भारत के मुख्य न्यायाधीश थे, सबसे ज़्यादा समय तक वाई बी चंद्रचूड़ का, ठीक है। यहाँ डी वी चंद्रचूड़ किया है इसलिए यहाँ पे गलत हो जा रहा है ये, ठीक है। अगर यहाँ पे वाई बी होता तब यही ये भी सही हो जाता, लेकिन यहाँ पे डी वी चंद्रचूड़ है, और अगर वाई बी चंद्र सबसे लंबा कार्यकाल पूछेगा तो वाई बी चंद्रचूड़ का ही रहा है, छब्बीस सौ छियानवे दिन का, ठीक है। और वर्तमान में कौन है? शरद अरविंद बोबडे सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं, शरद अरविंद बोबडे सैंतालीसवें हैं, ठीक है। और पहले कौन थे? तो एच जे कानिया थे, ठीक है, इसको याद रखिएगा। पहले एच जे कानिया, वर्तमान में सैंतालीसवें शरद अरविंद बोबडे, सबसे लंबा कार्यकाल वाई बी चंद्रचूड़ का, ठीक है, ये डी वी चंद्रचूड़ नहीं होगा, ठीक है। तो प्रश्न के अनुसार से तो ये नहीं थे, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा आप लोग। एक सौ अठारह नंबर है, निम्नलिखित में से किसने लोकतंत्र को बहुमत की निरंकुशता के रूप में वर्णित किया है? तो डी टाकविले ने इसको जो है निरूपित किया है, तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा, बहुमत की निरंकुशता के रूप में डी टाकविले।
119 नंबर प्रश्न है, अधिकार इसलिए लागू किए गए हैं क्योंकि वे अधिकार हैं, वे अधिकार इसलिए नहीं हैं कि उसे लागू किया गया है। यह कथन किस कथन संबंधित है? अधिकारियों के किससे संबंधित है? अधिकार इसलिए लागू किए गए हैं क्योंकि वे अधिकार हैं और वे अधिकार इसलिए नहीं है कि उसे लागू किया गया है। यह कथन संबंधित है अधिकारों से, तो किसके अधिकारों से संबंधित है? तो नैसर्गिक सिद्धांत से यह संबंधित है। ठीक है, बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नैसर्गिक सिद्धांत से। 120 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान की पहली अनुसूची का प्रावधान नहीं है? तो राज्य है, संघराज्य क्षेत्र है, राज्यों के नाम और राज्य क्षेत्र भी है, नागरिकता नहीं है। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न के अनुसार सी सही हो जाएगा। ये पहली अनुसूची में नहीं है, ये शायद छठवीं में है। ठीक है, आप लोग कमेंट में बताइएगा किस अनुसूची में है। ठीक है, लेकिन ये नागरिकता पहली में नहीं है, ये छठवीं में है, अनुच्छेद दो से पाँच या ऐसे करके है। ठीक है, ये छठवीं अनुसूची में है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा और ये भी बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।